कॉलेज से आते हुए मैंने एक भिखारी को देखा जो तेज धूप में बैठा था, जिसके न तो हाथ थे और न ही पैर, जिस पर कई मधुमक्खियां बैठी थीं और वो उन्हें उड़ा भी नहीं सकता था। थोड़ी देर बाद मुझे पता चला कि वो न तो बोल सकता था और न ही सुन सकता था। वो भीख मांगने बैठा था, लेकिन आवाज़ देकर मांग भी नहीं सकता था। मैं उसकी तरफ देखता रहा और सोचता रहा कि इस भिखारी की जगह अगर मैं होता, ऐसा ये हो सकता है तो मैं उसकी जगह क्यों नहीं। मैंने कभी ऐसा कुछ नहीं किया जिसकी वजह से मैं इस हालत में नहीं हूँ। आखिर मैं इस जगह पर क्यों नहीं? अल्लाह ने मुझे ऐसा क्यों नहीं बनाया? वो चाहते तो मुझे दुनिया का सबसे लाचार आदमी बना देते, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। अगर मैं जीवन भर भी सजदे में पड़ा रहूं तो भी मैं उसका शुक्र अदा नहीं कर सकता। मुझे हाथ, पैर, आंख, कान सब कुछ अल्लाह ने दिया है। अगर वो चाहता तो मुझे इस दुनिया में हर चीज़ से लाचार कर देता, लेकिन अल्लाह मुझ पर हमेशा मेहरबानियां करता रहा है। इतनी मेहरबानी के बाद भी मैं शुक्रगुजार क्यों न हूँ? जिन आंखों से मैं देख सकता हूँ, जिस जुबां से बोल सकता हूँ, जिन हाथों को मैं दुआ के लिए उठा सकता हूँ, क्यों न हम अल्लाह के दिए हुए हर नेमत के लिए शुक्र अदा करें। और शुक्र अदा करने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि हम आज से ही अल्लाह की इबादत करें और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करें। अल्लाह ताला हम सबको अच्छे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।